तो डियर स्टूडेंट, इस समय समर्थ पोर्टल की बहुत अपडेट आ रही है। कहने का मतलब हमारी ये है कि लगभग लगभग जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं उत्तर प्रदेश की, उसमें पढ़ने वाले B A B S C B com के स्टूडेंट के लिए समर्थ पोर्टल पर Registration करना अनिवार्य कर दिया गया है। ठीक है, एक पोर्टल है, ठीक है, उस पर आपको Registration करना पड़ेगा। Registration आपका ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये आपका रोल नंबर, ये सब वेरीफाई होगा। ठीक है, Registration नंबर वेरीफाई होगा, फिर आपका उस पर जाके Registration हो जाएगा। Registration हो जाएगा तभी आप सभी की जो परीक्षाएँ होंगी ना, तो उसी के माध्यम से आप लोगों का एडमिट कार्ड जारी होगा, तभी आप सभी परीक्षाएँ दे पाएंगे। अगर आप ये Registration नहीं करते हैं या फिर समर्थ पोर्टल पे अपना जो आईडी नहीं बनाते हैं तो आप लोग को एडमिट कार्ड जारी नहीं करेगा यूनिवर्सिटी और ना ही आप परीक्षा दे पाएंगे। तो इस बार जो भी B A B S C B com के स्टूडेंट हैं, फर्स्ट, थर्ड व फिफ्थ सेमेस्टर के 2024 और 25 के सेशन में परीक्षा देने वाले हैं, ठीक है, तो उनको सबसे पहले समर्थ पोर्टल पर अपना Registration करना होगा, क्योंकि ये सभी यूनिवर्सिटी ने एक नोटिस के जरिए सभी कॉलेज को बता दिया है कि आप जितने भी स्टूडेंट हैं उनका Registration कराइए। तो एक नोटिस आई है ऑफिशियल, वही मैं आप तक शेयर करने वाला हूँ, तो सुन लीजिएगा। मामला ये है किस विषय में है पहले ये जान लेते हैं। विषय ये है कि अध्ययनरत छात्र, मतलब कि जो पढ़ाई कर रहे हैं B A B S C B com में, ठीक है, इस बार को अनिवार्य रूप से समर्थ पोर्टल पर लॉगिन कराए जाने के संबंध में, मतलब कि ज़रूरी है कि आपका समर्थ एक पोर्टल है, हर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे मतलब कि ऐड कर दिया गया। जैसे कि आर एम एल यू है तो R M L U Samarth portal, V P S C यानी कि वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल समर्थ पोर्टल, ठीक है, Kanpur university C S J M U Samarth portal, ऐसे करके हर यूनिवर्सिटी के नाम के आगे समर्थ पोर्टल जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो सबका अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग होगा, ठीक है। तो उसी के विषय में है और लिखा है कि कृपया उपर्युक्त विषय के संबंध में आप सभी से अनुरोध है कि संस्थान में यानी कि कॉलेज में पढ़ने वाले, अध्ययन करने वाले समस्त छात्र व छात्राओं को अनिवार्य रूप से समर्थ पोर्टल पर लॉगिन कराने का कष्ट करें। छात्र छात्राओं द्वारा समर्थ पोर्टल पर न लॉगिन किए जाने की स्थिति से या फिर स्थिति में संबंधित विद्यालयों के छात्र छात्राएं आगामी माह में जो परीक्षाएं होंगी, ठीक है, उसमें परीक्षा संबंधी प्रवेश पत्र किसी भी दिशा में या फिर दशा में निर्गत नहीं किया जाएगा, मतलब जारी नहीं किया जाएगा, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी संबंधित संस्थान और महाविद्यालय की होगी। मतलब कि एडमिट कार्ड ही जारी नहीं होगा तो आप सभी सिंपल सी बात परीक्षा नहीं दे पाएंगे। तो ये समर्थ पोर्टल पर Registration कैसे करना है, आईडी कैसे बनाना है, इसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाने, बना के आप तक कल तक शेयर कर दूंगा, तो आप लोग अपना अपना Registration स्वयं से कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगर आपको स्पेशल कोई जानकारी चाहिए तो यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिख दीजिएगा और टेलीग्राम व्हाट्सएप से ज्वाइन होकर वहाँ पर भी आप कुछ पूछना चाह रहे हैं तो पूछ सकते हैं। ये सभी यूनिवर्सिटी में मैंडेटरी हो गए, आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, ठीक है। बाकी कोई अन्य अपडेट है, इसमें कन्फ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर व्हाट्सएप टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। जय हिंद। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको अपडेट मिलती रहे समय समय पर, ठीक है।